फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S S C M T S की जो वैकेंसी है वो रिलीज़ कर दी गई है कि कितनी वैकेंसी है और आपकी एग्ज़ाम डेट क्या रह सकती है और mts के लिए syllabus क्या है। इस वीडियो में इस पर भी बात करेंगे, आपको कितना syllabus जो है तैयार करना है और कट ऑफ इसकी क्या जाती है। तो इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों पर बात करने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं आ चुका हूं और सत्ताईस अप्रैल की डेट में इसमें दो नोटिस हैं जो कि mts यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ Havaldar के लिए और C B I C C B N examination से रिलेटेड जो है इन्होंने नोटिस जारी किए हैं। देखते हैं नोटिस के अंदर क्या है। तो नोटिस के अंदर हम चलते हैं। सबसे पहला जो नोटिस है वो सी बी, आप देख सकते हैं, paper first of multitasking non technical category Havaldar C B I C and C B N examination दो हज़ार इक्कीस, ये दो हज़ार इक्कीस का है। तो इसके बारे में आप देख सकते हैं कि जो डेट ऑफ एग्ज़ामिनेशन होगा आपका सी बी आई सी और सी बी एन की वो पाँच सात दो हज़ार बाईस से बाईस सात दो हज़ार बाईस तक, यानी कि जुलाई में जो है आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, इसके अंदर ये बताया गया है। और नेक्स्ट पॉइंट में देख सकते हैं, the above schedule is subjected to prevailing condition and government guideline issued from time to time regarding handling of COVID nineteen, यानी कि ये जो डेट है ये चेंज भी हो सकती है कोविड को देखते हुए, ये इन्होंने पहले ही बोल दिया है। थर्ड पॉइंट के अंदर हम बात करते हैं तो the candidate are advised to visit the website of the commission at regular interval further, यानी कि जो भी अपडेट होगा वो आप एसएससी की वेबसाइट पर रेगुलर चेक करते रहिएगा, जो भी आपको पता चलेगा। अगर आपको साइट को चेक नहीं करना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मैं आपको जैसे ही कोई नोटिफिकेशन mts से या कोई और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड एसएससी जो है अपलोड करेगी तो मैं आपको उस पर वीडियो बना दूंगा, आपको उसका उसकी जानकारी मिल जाएगी। दूसरे नोटिस की तरफ अगर हम बात करते हैं तो दूसरा नोटिस जो है वो आप देख सकते हैं, उसमें इन्होंने बताया है कि पोस्ट के बारे में ssc mts की जो पोस्ट है, जो टोटल पोस्ट है वो लगभग आपकी सात हज़ार प्लस पोस्ट पर जो है वैकेंसी हुई हैं। इसके अंदर Mts की वैकेंसी तीन हज़ार छः सौ अट्ठानवे है और MTS havaldar की जो वैकेंसी है वो तीन हज़ार छः सौ तीन है। यानी कि टोटल आप अगर इनको ऐड ऐड करते हैं सात हज़ार तीन सौ एक वैकेंसी आपकी जो है टोटल वैकेंसी इसके अंदर S S C M T S में Havaldar वाले में जो है वो बनती हैं। अगर हम बात करते हैं इसके syllabus के बारे में तो syllabus भी देख लेते हैं इसका एक बार। syllabus आपका इसका ये है, आप syllabus देख सकते हैं। syllabus वही है जो सिंपली एसएससी रखती है, लेकिन इसके अंदर एक थोड़ा सा चेंज है कि एक नंबर का एक ही मार्क्स, एक मार्क्स का ही एक सवाल है। जैसे S S C C H S L C H S L और सी जी एल में होता है कि एक सवाल के दो मार्क्स होते हैं, तो उस प्रकार से इसमें नहीं है। आप इसमें देख सकते हैं जनरल इंग्लिश है, रीजनिंग है आपकी, न्यूमेरिकल एबिलिटी है और आपका जनरल अवेयरनेस है। और इसके अंदर आप अगर टीयर फर्स्ट को क्वालिफाई क्लियर करते हैं, टीयर फर्स्ट को अगर आप क्लियर करते हैं तो आप जाएंगे इसके डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में। जो टीयर सेकंड होगा वो पेन और पेपर का होगा, उसके अंदर आपको पेन से लिखना होगा और उसके अंदर क्या लिखना होगा, short essay letter in English और in any language including to the eight schedule of, जो भारत की आठवीं अनुसूची में भाषाएं लिखी हैं बाईस, या तो आप इंग्लिश में लिखिए या फिर उन बाईस भाषाओं में से किसी में भी आप इसमें लेटर एसे लिख सकते हैं। और इसके लिए आपको मार्क्स जो हैं पचास मार्क्स दिए जाएंगे और आपका जो टाइम है इसके अंदर तीस मिनट आपको दिए जाएंगे। देखिए शॉर्ट एसे है, आपको कोई तीन सौ तीन सौ वर्ड के अंदर एसे नहीं लिखना, शॉर्ट एसे बोला गया है, शॉर्ट एसे और शॉर्ट लेटर, यानी कि आप तीस मिनट के अंदर आराम से लिख सकते हैं, इसके अंदर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर मैं बात करता हूँ इसके salary के बारे में तो मैं आपको salary बता दूँ तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल नोटिस था, छियासठ पेज का नोटिफिकेशन जो आई थी, उसके आधार पर जो इसकी इन हैंड salary आप सभी जानते हैं, ये ग्रुप सी की पोस्ट है और इसके अंदर आपको बाईस हज़ार प्लस salary जो है मिल जाएगी। अगर आप ये टीयर टू क्वालिफाई करते हैं उसके बाद आपका मेडिकल प्लस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपको पोस्ट मिल जाएगी। अगर मैं बात करता हूँ इसमें प्रीवियस ईयर में कट ऑफ क्या गई थी, तो देखिए कट ऑफ जो है वो हर साल कम या ज़्यादा होती रहती है, वो एग्ज़ाम के लेवल पर आपका डिपेंड करता है। और एग्ज़ाम का इसका लेवल सेम जैसा Mts का लेवल रहता है जो एसएससी कराता है उसी के जैसा आपका सेम इसका लेवल आएगा। इसलिए जो नॉर्मल कट ऑफ है उससे थोड़ी सी इसकी जो कट ऑफ है वो ज़्यादा चली जाती है। अगर आप न्यू कैंडिडेट हैं और आप एक स्कोर को सेट करना चाहते हैं तो यूआर के लिए आप मान कर चलिए कि पचासी मार्क्स अगर आप ले आते हैं हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड में से, तो आपका कहीं चांस बन सकता है फाइनल मेरिट लिस्ट में आने का। बाकी और ये पेपर पे एग्ज़ाम जो होगा उसके एग्ज़ाम पैटर्न पर और डिफ़िकल्टी लेवल पर डिपेंड करेगा कि इतनी कट ऑफ आपकी जाती है नहीं जाती। लेकिन आप ओवरऑल ये एक फिगर जो है माइंड में सेट कर लीजिएगा। अगर आपको आप इसके आसपास रहते हैं तो आप सही जोन में, सेफ जोन में हैं। और जो कैटेगरी वाले हैं जैसे ओ बी सी हुआ, एस सी हुआ, एस टी हुआ, वो थोड़ा नंबर इसमें से दो चार नंबर कम कर सकते हैं। लेकिन एक्यूरेट कट ऑफ को अभी बता पाना बहुत मुश्किल है। ये मैंने आपको प्रीवियस जो कट ऑफ कही है उसके आधार पर मैंने आपको बताया है। इस वीडियो में बस इतना ही। आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने जितने भी आप पे ग्रुप हैं स्टडी से रिलेटेड वीडियो को वहाँ शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.